हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का पीवीआर स्टडी में। कुछ किए बिना यूं ही जय जयकार नहीं और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। निरंतर कोशिश करते रहिए, रेगुलर, ना दौड़िए ना भागिए, बस चलते रहिए चलते रहिए, धैर्य बना के रखिए, विश्वास बना के रखिए। सफलता आत्मविश्वास से मिलती है, आत्मसम्मान आत्मनिर्भरता से मिलता है ना। सुने हो वही कहानी की नहीं? सफलता आत्मविश्वास से मिलती है, आत्मविश्वास आत्मसम्मान से आता है और आत्मसम्मान आत्मनिर्भरता से आता है, दूसरों पर निर्भर होने से नहीं। तो भैया सेल्फ डिपेंड बनिए, कुछ करिए, अभी से टाइम हो चुका है और हम लोग कुछ करेंगे क्या, क्लास में आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन पहला है, देखिए ये यूपी टेट विशेष रूप से परीक्षा में पूछा गया सवाल है, ठीक है। कह रहा कि five into three upon four, four into four upon five और seven into three upon eight के योगफल में कौन सा ऐसा भिन्न जोड़ दिया जाए ताकि परिणाम एक पूर्ण संख्या आए, मतलब एक होल नंबर आए। जैसे देखो, आ, अगर मैंने तीन बटा यहाँ पे पंद्रह लिखा है तो ये पूर्ण संख्या नहीं है, क्योंकि इसको भाग करेंगे दशमलव में आएगा, एक बटा पाँच आएगा, भाग करोगे जीरो पॉइंट टू आएगा, यानी ये पूर्ण संख्या नहीं है। लेकिन अगर यहाँ पे नौ लिखा है तो नौ क्या है, ये एक पूर्ण संख्या है, एक होल नंबर है। ये बात समझ में आ रही ना? तो वैसे कह रहा है कि ये जो भिन्न है तीन चार दी गई है, इसके योगफल में, मतलब पहले तो इनको जोड़ो, जोड़ने के बाद जो आए उसमें क्या जोड़ दिया जाए कि परिणाम एक पूर्ण संख्या आ जाए, मतलब फिर भिन्न ना रह जाए, वो कोई एक गिनती हो जाए, जैसे दस, बारह, अठारह, सौ, दो सौ ऐसे बन जाए। प्रियंकु प्रियांशु जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, अनुपम, अंकिता सिंह, संध्या यादव, विनीता कौशिक, और कौन जुड़े हैं भाई, अंकुश जी जुड़े हैं, आसफा भी जुड़ चुकी हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। चलिए फिर हम इसमें आगे बढ़ते हैं। ऑप्शन आप लोग कोशिश करो। चलो हो गए, ट्राई कर लिया आपने। आ, देखो बच्चा, इसका जो राइट आंसर होगा वो बी नंबर होगा। कौन सा होगा? B number. आ, अब आप कहोगे कैसे जान गए आप? देखो कैसे जान गए, मैं आपको यहाँ पे तरीका बता रहा हूँ, आप लोग ध्यान दो और फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ध्यान दो आप लोग। अर्पित त्रिपाठी जी, मैं आपको देख पा रहा हूँ बिल्कुल। तो पहले इनका योगफल की बात कर रहा है, तो पहले हम सिंपल में लिखते हैं, ऐसे जोड़ दोगे तो पाँच चौका बीस, तीन तेईस, तेईस बटा चार धन, ये तो आपको पता है ना भैया। ऐसे तो जोड़ लोगे कि नहीं जोड़ लोगे, इतना तो आप कर ही लोगे, इसमें तो कोई लफड़ा वाली बात है नहीं। लेकिन इसको हल करने का एक और आसान तरीका है, एक आसान तरीका है, वो कौन सा है? देखो वो आसान तरीका मैं तुम लोग को बताने जा रहा हूँ। जैसे देखो आ, वो क्या है, ऐसे मत करो, ऐसे करने से थोड़ा बड़ा हो जाएगा।
ऐसे मत करो। देखो इसमें कुछ पूर्ण संख्याएं हैं, जैसे ये पांच पूर्ण संख्या है, ये भी पूर्ण है, ये भी पूर्ण है। तो पहले पूर्ण संख्या जोड़ लेते हैं, पाँच चार नौ सात सोलह, ये हो गया सोलह धन। अब इन भिन्नों को जोड़ो, तीन बटा चार, चार बटा पाँच और तीन बटा आठ, इनको आपस में ऐड करो। आपस में ऐड करोगे, आपको पता है इनका एल सी एम करोगे, चार और आठ का एल सी एम क्या आएगा भैया, आठ आएगा, हाँ, और पाँच और आठ का निकालोगे चालीस आएगा। कुल मिला के फाइनल में इनका एल सी एम क्या आएगा बाबू, चालीस आएगा। कितना आएगा, चालीस आएगा। तो हम लिखेंगे एल सी एम चालीस, क्या लिखेंगे, चालीस। अब क्या करेंगे, बहुत ध्यान से समझो, चालीस में चार से भाग करोगे दस आएगा, दस का तीन में गुणा करोगे तीस आएगा। वही प्रक्रिया आप सब में करोगे भाई, ठीक है। चलिए अर्पित त्रिपाठी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको, शुक्रिया दिल से। पाँच से भाग करोगे चालीस में आठ आएगा, इसमें गुणा करोगे आठ चौक बत्तीस आएगा, धन आठ से करोगे चालीस में भाग पाँच आएगा, पाँच का तीन में गुणा करोगे पंद्रह आएगा। अब क्या करोगे, इनको जोड़ लो भैया, जोड़ लो सबको। आ, आप देखोगे ये तीस तीस साठ दस सत्तर और कितना आएगा, बहुत लंबा जा रहा है क्या, जोड़ के देखो फिर मुझे बताओ। चलो कितना आएगा, ये सतहत्तर आएगा ना, कितना आएगा, सतहत्तर आएगा। हाँ तो बच्चा फाइनल में हम लिख सकते हैं सिक्सटीन प्लस ये सतहत्तर बटा चालीस, इतना ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना इतने में, नो डाउट, ओके। हम जानते हैं कि सतहत्तर बटे चालीस को अगर हम चालीस से भाग करेंगे तो चालीस एक कम चालीस बचेगा सैंतीस। हम इसे लिख सकते हैं one into thirty seven upon forty ना। तो भैया इसे हम लिख सकते हैं ये सोलह ऐसे ही रहेगा, ये वाला जो भिन्न है बाबू इसको हम लिख सकते हैं one into thirty seven upon four zero forty, ये लिख सकते हैं। अब ये पूर्ण संख्या है, इनको जोड़ लेंगे तो ये सत्रह हो जाएगा और ये सैंतीस बटा चालीस। इतना ठीक है, इतना ठीक है ना। क्या कह रहा था क्वेश्चन में, कह रहा था कि इसके भिन्न के योगफल में क्या जोड़ दिया जाए कि जो संख्या है वो पूर्ण वर्ग हो जाए। तो पूर्ण वर्ग के लिए अब हमारे पास देखो, ओ सॉरी पूर्ण वर्ग नहीं, सिर्फ पूर्ण, सिर्फ पूर्ण संख्या बोल रहा, वर्ग की बात नहीं। ये सत्रह हमारे पास पूर्ण संख्या आ गई, सिर्फ यही मामला अटका है, ये पूर्ण संख्या नहीं है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे लिखो, आ, पूर्ण संख्या बनाने के लिए हम पूर्ण संख्या बनाने के लिए हम दी गई भिन्न में को एक में से घटाते हैं, ठीक है। दी गई भिन्न को वन से घटाते हैं, क्या करते हैं, घटाते हैं। तो जो भिन्न दी गई है सिर्फ उसी को घटाएंगे, बाकी और किसी पे कुछ नहीं करना है। ये थर्टी सेवन अपन फोर्टी को वन से घटा लो बच्चा, ये आप देखोगे क्रॉस मल्टीपल होगा, चालीस माइनस सैंतीस और ये चालीस हो जाएगा बच्चा। फाइनल में आपका तीन बटा चालीस आएगा।
कितना आएगा, तीन बटा चालीस आएगा। आपका ऑप्शन नंबर बी राइट है। ठीक है, देखो मिल गया ना, नोट कर लो जल्दी से। आ, उसके बाद इसको आप उत्तर की जांच भी कर सकते हो, आप इसको वेरीफाई कर सकते हो कि ये कैसे हुआ, ऐसा क्यों हुआ, आप वेरीफाई कर सकते हो कैसे। इसको लिख लो, फिर मैं बताता हूँ कैसे वेरीफाई कर सकते हो। जी बिल्कुल पंकज जी, आ रहा ना समझ में? भाई अर्पित आपको भी आ रहा ना? चलिए कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है, आप लोगों को काफ़ी अच्छे से समझ में आ रहा है। ठीक है, तो कुछ बच्चों के कमेंट हाइड हो जा रहे हैं, तो हम कमेंट तो शो नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे टाइम नहीं रहता है। और दूसरी बात जो है, आ, कमेंट शो करने से कोई मतलब ही नहीं, आप अच्छे से पढ़ाई करो बस। समझ में जिनको नहीं आया जल्दी बता दो कि हाँ नहीं आया। ठीक है, चलें आगे, आगे बढ़ें। चलो ठीक है, अब मैं इसको मिटाता हूँ। देखो आप चाहो तो इसका आंसर भी वेरीफाई कर लो, मैं वेरीफाई करवा दूंगा हो तो। देखो अगर कुछ कंसेप्ट गहराई से पढ़े जाएं तो टाइम ज़्यादा लग जाता है, तो ये मत सोचना आ, कि ये तो दस मिनट में एक का सवाल लगा रहे हैं। हम्म क्योंकि हम कोई चीज़ अगर गहराई से सीखेंगे तो वक्त तो ज़्यादा लगेगा ही, और अगर हम कंपटीशन लेवल का ऐसे पढ़ें कि जल्दी जल्दी से उत्तर निकाल दें तो टाइम तो कम लगेगा, लेकिन आप कोई कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं कर पाओगे। ठीक है, अब देखो क्या क्या होने वाला, ध्यान दो आप लोग। आ, इसमें तो स्याही बह रही, पहले रुक जाओ, इसको सही करते हैं। हम्म ये बंद नहीं किया था नालायक, क्या बताऊं मैं। हम्म हम्म ओके ठीक है। चलिए आप क्या करेंगे, उत्तर की जांच करना है ना, उत्तर की जांच करना है। कह रहा था इतने के योगफल में आ, क्या जोड़ दें, कौन सा भिन्न जोड़ दें कि परिणाम एक पूर्ण संख्या हो जाए, तो इसका योग ही आया था। हाँ, योग कितना आया था, सत्रह प्लस सैंतीस बटा चालीस आया था, यही आया था ना योग बच्चा। और जो मैंने आंसर निकाला था वो तीन बटा चालीस आया था। तो तीन बटा चालीस इसमें जोड़ के देखो ना, कौन रोका है, ये लो जोड़ लो ना। चलो सबका एल सी एम ले लो, एल सी एम लोगे भाई साहब चालीस आएगा, चालीस से एक में भाग करोगे चालीस आएगा, इसमें गुणा करोगे सत्रह चौक सत्रह चौंतीस सत्रह तीन इक्यावन सत्रह चौका कितना हो जाएगा भाई, पहाड़ बढ़ के बताओ, अड़सठ होगा। चार सत्ते अट्ठाईस और चार एक कम चार दो छः, सैंतीस रहेगा और प्लस तीन। हल करना तो आपको आता है, भिन्न हल करने में तो कोई दिक्कत है नहीं। ये चालीस हो जाएगा, ये दोनों जुड़ेगा कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा, और चालीस ए में जोड़ोगे तो सात सौ बीस हो जाएगा। सात सौ बीस बटा चालीस, देखो ये कट गया, चार से काट दो, अठारह चौक बहत्तर बराबर कितना है अठारह। अब मुझे ये बताओ अठारह एक पूर्ण संख्या है कि नहीं, अठारह एक पूर्ण संख्या है या नहीं है, ये होल नंबर है कि नहीं, होल नंबर है ना। यानी मैंने सिद्ध करके दिखा दिया कि अगर दी गई भिन्न के योगफल में तीन बटा चालीस जोड़ दिया जाए तो जो आएगा वो पूर्ण संख्या आएगा। ठीक है जी, बिल्कुल। नोटिफिकेशन आज नहीं गया है, बच्चे जो भी जुड़े हैं ठीक है, ये बच्चे इसको बाद में भी देखते हैं, तो हमें पढ़ाना है, मैं पढ़ा दे रहा हूँ क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं ज़्यादा इधर उधर करने का। तो बच्चे तो बाद में भी देखते हैं भाई, हाँ बच्चे तो बाद में भी देखते हैं। ये इंटरनेट का कमाल है, कभी बहुत मस्त दिखता है, कभी कुछ नहीं दिखता है, ये सब अपना इंटरनेट का खेल है। ठीक है, चलो तो ये हो गया सवाल आपका क्लियर हो गया, आप लोग समझ गए। मैं इसको मिटा देता हूँ, आगे बढ़ता हूँ फिर। अब ध्यान दीजिए, इस क्लास को बच्चे बाद में बहुत सारे बच्चे देखते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, कभी भी देखें वो। नोटिफिकेशन यूट्यूब का सिस्टम है, आ, कभी कभी नहीं दे पाता है, क्या करेंगे। अगला सवाल की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल देखो, कहाँ गया भाई ये, सेकंड नंबर क्वेश्चन जो है, यानी ये नाइन नंबर होगा इसमें का, आप लोगों के लिए सेकंड नंबर होगा। बहुत सारे क्वेश्चन मैंने छाट छाट के लाए हुए हैं जो आपके परीक्षा में आए हुए थे, और कॉन्सेप्ट मैंने इसका आपको पहले ही सिखा दिया ना। चलो तो दूसरा क्वेश्चन देखो आप सभी, क्वेश्चन आज बड़े बड़े होंगे, ये बात आप मत भूलना। निम्नलिखित का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन नंबर दूसरा, निम्न का वर्गमूल बताइए। देखिए बहुत सीधा सवाल नहीं है ये, सवाल बहुत सीधे नहीं है, लेकिन हाँ है काफ़ी मज़ेदार। देखो वर्गमूल किसका बताना है, अब आप लोग ध्यान दो। वर्गमूल जो बताना है, मैं यहाँ पे पहली बात तो आप लोगों के कमेंट देखने की कोशिश करता हूँ, इस वजह से मैं एक फ़ोन भी ले रहता हूँ, उसमें घुसा रहता हूँ। क्वेश्चन लिखो, three into one upon four, three into one upon four, इसका power four minus four into one upon three, इसका पावर फोर। क्या करना है, इसका वर्गमूल बताना है। ठीक है, अब आप लोग ध्यान दो, आगे आगे ध्यान दो। Upon three into one upon four, इसका whole square minus four into one upon three, इसका होल स्क्वायर। इसका वर्गमूल पूछ रहा है क्या होगा। ऑप्शन मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, आप लोग ट्राई कर लो, और मैं देखता हूँ कौन सबसे पहले बताता है। जी बिल्कुल प्रियांशु जी, बिल्कुल मैं देख पा रहा हूँ आपको। आ, अंकिता, आ, प्रियंका अग्रहरी जी, आपका भी कमेंट दिख रहा है। चलो ऑप्शन देखो, पहला ऑप्शन है seven into one upon twelve, दूसरा ऑप्शन है five into five upon twelve, तीसरा ऑप्शन है one into one upon twelve and four option है one into seven upon twelve. इनमें से आपको कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट करने हैं। ऐसे आपके एग्जाम में अगर आ गया तो आप कैसे करोगे? देखिए यहाँ पे कोई हम आपको भी ट्रिक नहीं बता रहे हैं, ट्रिक वाला कोई भी आ, फिलहाल कंसेप्ट आपके मन में याद नहीं रहता है। अगर आपको बेसिक बेहतर तरीके से आता है तो आप आराम से कर ले जाओगे। हम्म चलो, इसमें से ऑप्शन आपके कुछ समझ में आ रहे हैं नहीं ना? मैं आपको बताता हूँ कैसे क्या करना है। इधर साइड में आप ध्यान दो कैसे होगा। जी बिल्कुल पंकज जी आपने कमेंट किया, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। ठीक है, देखिए मैं कुछ बच्चों के कमेंट देख पा रहा हूँ जिनके हाईलाइट होते हैं, बाकी बहुत से बच्चों के कमेंट जो हैं वो शो नहीं कर रहे हैं, और कुछ लोग तो संख्या कम है आज, वैसे भी बहुत कम बच्चे हैं। चलो ये देखो बड़ा ऊट पटांग दिया है, ये बड़ा ऊट पटांग नंबर दिया है, लेकिन अगर आप एक चीज़ गौर करो, यहाँ पे घात चार है, यहाँ पे चार है, यहाँ पे दो है, यहाँ पे दो है, मतलब कुछ ना कुछ इसमें सूत्र बन सकता है ना, बन सकता है ना। अरे ये पढ़े हो कि नहीं? जैसे अगर कहीं ए का पावर फोर है और ए का पावर फोर है तो अरे ये बी का पावर फोर है भाई साहब, क्या है, बी का पावर फोर है। तो हम लोग ऐसे जुगाड़ लगाते थे ना, ऐसे ये ऐसे जुगाड़ लगाते थे ना, देखे हो ना आप लोग, ऐसे कभी करें देखे हो कि नहीं? तो इसकी जगह पे क्या करते हैं, ये a minus B यानी a का स्क्वायर माइनस बी का square and a plus b, ये बन जाता है। इसको आप जानते हो कि नहीं जानते हो? ये क्या होता है, फार्मूला होता है। मतलब a का पावर अगर फोर है माइनस बी का पावर फोर है तो उसका फाइनल आंसर जो आएगा ऐसे आता है, ठीक है। तो कुछ वैसे ही यहाँ पर होगा और ये बच्चा कट जाएंगे उसी में और एक आधा बचेगा वो जुड़ जाएगा, बस हो गया आंसर। कितना आसान है ना, लेकिन आंसर नहीं हो जाएगा, उसका वर्गमूल भी निकालेंगे। ये तो वर्गमूल पूछा है ना, ये तो पहले हम इसको सिंपल करेंगे। चलो हाँ, तो क्या करेंगे, यहाँ पे आप लिखो, यहाँ पे आप लिखो माना, क्या माने हम, माना three into one upon four बराबर पी और four into one upon three बराबर क्यू। हम इसकी जगह पे पी मान लें, यहाँ पर क्यू मान लें, तो एक सूत्र बन जाएगा। वो सूत्र मैं देखो इधर साइड में दिखाता हूँ, इधर साइड में आप ध्यान से देखो वो सूत्र क्या बनेगा। अब यहाँ पे आप गौर करो, जैसे मैं अभी जो बताया था वही बनेगा कुछ, ठीक है ना, समझ में आ रहा ना पंकज, आ रहा ना समझ में? चलो तो भैया ये P हो गया, ये Q हो गया, ये P का पावर फोर माइनस Q का पावर फोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा ये, P का पावर फोर माइनस Q का पावर फोर अपान P का स्क्वायर माइनस Q का स्क्वायर। देखो ध्यान दो, जो भी पढ़ रहे हैं अच्छे से पढ़ो, माइनस Q का स्क्वायर। अभी अभी मैंने इसको एक्सप्लेन किया था, हम इसको कर सकते हैं P का स्क्वायर और ये ये कर सकते हैं, हाँ और ये पी का स्क्वायर माइनस क्यू का स्क्वायर। आपको पता है, हमको भी पता है कि ये स्क्वायर स्क्वायर है, तो ये पी का स्क्वायर और धन क्यू का स्क्वायर। भाई A square minus B square जानते हो, A plus B and A minus B, और यहाँ पे ए की जगह पे पी स्क्वायर है, बी की जगह पे क्यू स्क्वायर है। तो चाहे तो पहले माइनस वाला लिख लो, इसको चाहे पहले लिख लो, इसको बाद में, या फिर चाहे जैसे भी, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। नीचे लिखोगे पी का स्क्वायर माइनस क्यू का स्क्वायर, तो बच्चा माइनस माइनस का कट जाएगा बाबू, कट जाएगा ना, कट जाएगा ना, मतलब हमारे पास बचेगा क्या, इधर साइड हम लिखेंगे जो बचेगा। ध्यान दो, अब इधर मिटा रहा हूँ, एक सीरियल से देखोगे मजा आएगी, समझ में भी आएगा। असफा जी समझ में आ रहा है आपको? पूनम यादव आपको भी आ रहा ना समझ में? चलिए ठीक है, कमेंट करते रहिए, कोई भी दिक्कत होगी नहीं, नो टेंशन। चलो अब हमारे पास फाइनल में बचा पी का स्क्वायर धन क्यू का स्क्वायर। अब हमको ये भी पता है कि पी और क्यू का मान कुछ और है, यहीं से मैंने माना था ना, तो भैया पी और क्यू का रियल नाम रख दो, इनका जो भी मान था, ये three into one upon four का स्क्वायर और plus four into one upon three का स्क्वायर। इसका क्या करना है, हमें वर्गमूल निकालना है। क्या करना है, वर्गमूल निकालना है। ऊपर तो वर्गमूल ही कहा था ना। इतना लिखो, मैं इधर साइड मिटा के इसको आगे करूंगा, जल्दी करो फटाफट, इसको आप बनाओ जल्दी से, इतना करो। हो गए? चलो हो गए तो फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। हाँ, बहुत आसान है ये, बहुत ही सिंपल सा है, आप लोग इसे बड़ा ही प्यार से कर लोगे, आराम से कर लोगे। आ, देखो अब इसमें क्या हो सकता है, क्या हो सकता है, अब इनको हम आगे जब कैलकुलेट करेंगे, आपको लग रहा होगा ये बड़ा लंबा बता रहे हैं, लेकिन ये कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट सीखना जरूरी है। आ, कुछ लोग कहते हैं कि बस ट्रिक ट्रिक बता दो। देखो यार, एग्जाम में जाओगे ट्रिक भुला जाता है, याद रखना, ट्रिक याद नहीं रहता है कि हाँ कौन कौन सा ट्रिक पढ़े थे, क्योंकि एक ही चैप्टर से तो आता नहीं है, आता बहुत कुछ है, एक ही विषय से आता भी नहीं है, ढेर सारे विषय का आता है भाई। चाइल्ड डेवलपमेंट भी आएगा, एनवायरनमेंट भी आएगा, मैथ भी आएगा, ढेर सारा कुछ आएगा, तो भूला नहीं जाता ना ये सब, ट्रिक याद नहीं रहता है। इसलिए पहले बेसिक समझ लो कॉन्सेप्ट। चार तीन बारह एक तेरह, तेरह बटा चार क्या हो जाएगा, थर्टीन अपान फोर का होल स्क्वायर एंड प्लस ये तीन चौक बारह एक तेरह, ये तो एक के बन रहा है यार, तेरह बटा चार का होल स्क्वायर। इसका क्या करना था, वर्गमूल निकालना था। अब हम वर्गमूल का चिन्ह लगा दे रहे हैं, हाँ हाँ वर्गमूल का चिन्ह लगा दे रहे हैं, क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट लिख के तो आपको एग्जाम में दिखाना नहीं कंपटीशन में, सिर्फ उत्तर निकालने के लिए यूज करना है, नहीं तो मैं लिखता वर्गमूल करने पर। अब क्या करोगे, इसका एक सौ उनहत्तर हो जाएगा, ये चार चौक सोलह हो जाएगा, फाइनल में कितना आएगा ये एक सौ उनहत्तर बटा सोलह धन एक सौ उनहत्तर बटा सोलह, इतना आएगा ना। इसको आप लोग इतना जल्दी छाप लो, फटाफट छाप लो, इसमें कुछ गड़बड़ हो तो बता दो मुझे।
आ, कुछ भी लग रहा है तो बता दो। आ, लेकिन यहाँ पर चार था, एक तीन था यार, एक मिनट सॉरी, ये तीन चौक बारह, एक तेरह बटा तीन होगा ना भैया। अगर ये सेम हो जाता तब तो मामला हल हो जाता, लेकिन ये नीचे तीन होगा, ये तीन होगा, मिस्टेक मत करो। अब यही तो मिस्टेक गड़बड़ करता है ये, अब अलग अलग हो गया। अब क्या करोगे, अब आप क्रॉस मल्टीपल करो फटाफट जो आप करते आए हो। नौ का गुणा एम ए करो, सोलह का एम ए करो, तो नौ गुणा एक सौ उनहत्तर और धन सोलह गुणा एक सौ उनहत्तर, नीचे सोलह गुणा नौ। जल्दी छापो फटाफट, छापो इसको, लिखो जल्दी जल्दी, उतारते जाओ फटाफट, देर मत करो। अब मैं इधर मिटा के दूसरी साइड हल करूंगा, ठीक है। देखो बच्चा, अब ये हम इसको बड़ा नहीं करेंगे, बड़ा कर लेंगे तो हमारे लिए मुसीबत बन जाएगा, इसलिए हम इसको छोटा छोटा टुकड़ा टुकड़ा में हल कर देंगे। देखो कैसे, एक सौ उनहत्तर इसमें से ऊपर से कॉमन निकाल लो, गुणा मत करो, गुणा करोगे तो गड़बड़ा जाएगा। तो ये नौ धन सोलह बचेगा, नीचे ये सोलह गुणा नौ, आगे देखो ये जुड़ेगा पच्चीस हो जाएगा, एक सौ उनहत्तर गुणा पच्चीस, नीचे सोलह गुणा नौ। हम वर्गमूल का चिन्ह पहले ही लगा दिए थे, आप चाहे तो लगाते जाओ या फिर लास्ट में लगा दो, कोई दिक्कत नहीं। ये लो, ये लो, इसमें अब सबके वर्गमूल हो जाएंगे, एक एक नंबर का वर्गमूल अब निकल जाएगा प्यार से। इसका तेरह हो जाएगा, इसका पाँच हो जाएगा, इसका चार, इसका तीन हो जाएगा ना, वर्गमूल हो जाएगा ना। इसमें तो कोई झंझट नहीं है ना, नहीं है ना, तो आप लोग कर लो। अब सभी के वर्गमूल एक एक नंबर के मिल जाएंगे। नीचे दिख रहा तो मैं नीचे लिख देता हूँ। चलो, एक सौ उनहत्तर का तेरह हो जाएगा, पच्चीस का पाँच हो जाएगा, सोलह का चार, इसका तीन। फाइनल में कर लो, तेरह पच्चीस पैंसठ और चार तीन बारह, ये उत्तर हो जाएगा। लेकिन ये एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, ये प्रॉपर फ्रैक्शन में है नहीं। और दूसरा ऑप्शन भी ऐसा नहीं है, ऑप्शन भी देखो मिश्र फ्रैक्शन में है, तो हम इसको मिश्र फ्रैक्शन में चेंज करेंगे। हमें पता है कि बारह पंचे साठ होता है, यानी पाँच एक पूर्ण संख्या हो जाएगी, इसको भाग करोगे तो बचेगा पाँच। कितना बचेगा भैया, पाँच, फिर शेषफल बच जाएगा। हाँ, तो ये पाँच बटा बारह, ये आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। भाई अर्पित त्रिपाठी जी, आप खुद पढ़िए, लोगों के लिए मत परेशान होइए। परीक्षा में लाखों बैठते हैं, उत्तीर्ण कितने होते हैं, ज्वाइनिंग कितने को मिलती है, आप ये देखो। ये मत सोचो कि आज भीड़ नहीं आई तो मैं नहीं पढ़ूंगा, क्योंकि यूट्यूब नोटिफिकेशन नहीं दिया, लोग नहीं देख पा रहे हैं। आप देख रहे हो तो आप खुद को तो भाग्यशाली समझो, आप खुद तो पढ़ाई करो अच्छे से, ठीक है। ये मत समझो कि आज लोग नहीं देख रहे हैं तो हम काहे को पढ़ें।
ठीक ना। लोग नहीं जुड़ रहे हैं, जाने दो, हमारा जो कर्तव्य है हम कर रहे हैं, जिनका जो कर्तव्य है वो नहीं करेंगे तो वो झेलेंगे, उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है। वो ये नहीं कह पाएंगे कि हम नहीं पढ़ाए थे। आज वैसे काफ़ी दिक्कत चल रही है यूट्यूब में, टेक्निकल इशू है। और जो बच्चे पीवीआर स्टडी ऐप में देख रहे हैं, ऐप में तो बहुत बच्चे जुड़े हैं आ, भाई ऐप के अंदर तो काफ़ी बच्चे जुड़े हैं, वो तो देख रहे हैं क्योंकि उन्होंने फ़ी पेमेंट किया है। और जो बच्चे फ्री वाले डेमो के रूप में हैं वो डेमो वाले सो रहे हैं, क्या करें। चलो ठीक है, इतना समझ में आ गया। आप इसे छाप लिए हो, छाप लिए हो ना? तो मैं ज़्यादा बड़ी क्लास नहीं चलाऊंगा क्योंकि आज बच्चे कम हैं। जो यूट्यूब वाले हैं और जो ऐप वाले बच्चे हैं उनको भी बहुत बड़े बड़े सवाल बताना है, तो ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करवाएंगे, नहीं तो उन्हें भी दिक्कत होने लगती है। तो ये आपका सवाल हो गया, मैं इसको मिटा दे रहा हूँ। देखिए आज जो भी सवाल थे बड़े ही दमदार थे ना, दो ही सवाल मैंने अभी तक किया, लेकिन दोनों सवाल काफ़ी कंसेप्ट वाले थे और काफ़ी दिमाग लगाने वाले थे, ठीक है ना। तो आज की क्लास मैं यहीं पे बंद कर दूं क्या? ज़्यादा बड़ा क्लास चलाने से कोई मतलब नहीं है, आ, क्योंकि जब क्वेश्चन अगर इजी है, आसान क्वेश्चन है तो बड़ा चला दो ठीक है, लेकिन अगर क्वेश्चन थोड़े से स्टैंडर्ड है, कठिन नहीं है, स्टैंडर्ड है, तो फिर ज़्यादा क्वेश्चन करवाने से बच्चों को काफ़ी दिक्कत होती है। ये मिटाने वाला भी टाइम जल्दी ही मैं ख़त्म करने वाला हूँ। कोशिश है कि डिजिटल बोर्ड लग जाए, बहुत कोशिश में हूँ, लेकिन टाइम तो लगेगा ना। चलिए सब कुछ होगा धीरे धीरे। तो आज की क्लास यहीं पे बंद करते हैं। आ, इसमें हमें पता है कि आप लोग का टाइम जाता है, जब मैं मिटाता हूँ उस टाइम पे आप लोग बैठ के देखते रहते हो। हाँ तो ठीक है, अनंत पांडे आप आ गए, चलो ठीक है, आप आ गए हो तो मैं जा रहा हूँ अब। अब नौ बजे से आप लोग आओगे कहाँ पे? P V R study two point O P V R study Allahabad main channel पे आओगे आप लोग। रात नौ बजे से आप लोग आओगे। कब आओगे? रात नौ बजे से, ठीक है, रात नौ बजे से आओगे। आज हम एक और क्लास करवाएंगे, कल एग्जाम है, आज पाँच तारीख है ना, छः को मैथ का है। चलिए ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, प्रेम पूर्वक thank you. आप लोग क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। जो बच्चे यूट्यूब पे देख रहे हैं उन्हें यूट्यूब वाली क्लास भी मिलेगी, और जो ऐप में देख रहे हैं उनको तो अच्छी से मिलेगी ही।